वृश्चिक राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि चाहे कोई कुछ भी कहे, परंतु शांत रहना यह घटना सबका नींद उड़ा देगी। जी हां दोस्तों, कल से आप सभी के जीवन काल में जो होने वाला है, खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगा। सुनकर घर और परिवार खुशी से नाचने वाले हैं दोस्तों। बस आप आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यह शाम का हाथ से चला जाएगा तो जीवन भर पछताओगे। ऐसा मौका, ऐसा ग्रह गोचर बार बार नहीं बनता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी के जितने भी सच्चे भक्त हैं, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हृदय भाव से जय माता दी का नारा 3 बार लगा दीजिएगा। दोस्तों, माता रानी के आशीर्वाद से आने वाले अगले 24 घंटे में आपको एक बड़ी खुशखबरी मिलेगी। जी हां दोस्तों, तो यदि आप माता रानी पर यकीन करते हैं, विश्वास करते हैं, तो जरूर ही एक प्यारा लाइक कमेंट कीजिएगा। मेरे मित्रों, आप सभी का आज के इस दिव्य शक्ति से जुड़े हुए बेहद ही पवित्र और आपके जीवन में एक महत्वपूर्ण बदलाव लेकर आने वाले कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। हृदय से अभिनंदन है। माता रानी आपकी हर मनोकामना पूरी करें और आपके हर कोई और वाले वक्त में आपका साथ है। प्यारे दोस्तों को आपके घर को तीन बड़ी दिव्य शक्तियों ने अपने पवित्र ऊर्जा के आवरण में घेर लिया है। हम कह सकते हैं कि यह तीनों देवी शक्तियां आपको कुछ विशेष देना चाहती हैं, इससे बड़ी आने वाली आफत से बचाना चाहती हैं। अब इसमें प्यारे दोस्तों एक ऐसी दिव्य शक्ति है जो आपके जीवन से ही आपके घर से जुड़ी हुई है या नहीं, आपकी अपनी सबसे बड़ी शुभ चिंतक दिव्य शक्ति है। लेकिन अब तक आपने ना तो इसे पहचाना है ना इसका सम्मान किया है, उल्टा इसका निरादर ही होता रहा है। लेकिन यह दिव्य शक्ति आपसे ना तो नाराज है और ना आपके जीवन में कोई परेशानी लाना चाहती है। ये कई वर्षों से आपके साथ हैं और आपके जीवन में आने वाली हर भयानक से भयानक मुसीबत को किसी न किसी प्रकार से रोक देती है या फिर उस मुसीबत से बाहर निकलने का रास्ता किसी न किसी प्रकार से आपको बता देती है। अब आप जरा विचार करके देखिए कि आपके जीवन में कितनी बार ऐसा अवसर आया है जो आपका साथ किसी ने भी नहीं दिया, कोई भी आपके बारे में सोच नहीं रहा था, सब अपने अपने जीवन में व्यस्त थे, आप एकदम अकेले पड़ गए थे। उस समय आपके अंदर जो विशेष हिम्मत, साहस और सद्बुद्धि उत्पन्न हुई वह इसी दिव्य शक्ति की तीन थी। तो अब तक जो हुआ सो हुआ, कम से कम आप तो आप इसे पहचानिए और इसका सम्मान करिए। जब आपने इसके बारे में अब तक कुछ भी नहीं सोचा है, कुछ भी नहीं किया है, इसने आपकी इस प्रकार से रक्षा की है। अगर आप इसका सही तरह से विधि विधान के साथ पूजन करें, समय समय पर मान सम्मान करें, तो आपको यह दिव्य शक्ति कहां से कहां तक पहुंचा सकती है।
जी हां प्यारे दोस्तों, जरा विचार करने की बात है तो कौन सी है यह दिव्य शक्ति और इसकी साथ जो दो अन्य देव शक्तियां हैं वह कौन सी है और क्यों यह तीनों दिव्य शक्तियां आपकी मदद कर रही हैं। सारी बातें आज के इस विशेष कार्यक्रम में हम आपको समझाएंगे, सब कुछ विस्तार से बताएंगे। आपको करना इतना सा है, इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखना है, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है। जल्दबाजी में ज्ञान हासिल नहीं होता है, केवल सस्ता मनोरंजन हासिल होता है, अज्ञानता के गड्ढे में गिर आता है। तो आप सत्य ज्ञान को न लेकर पूरे धैर्य के साथ हमारे इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखिए। आपको निश्चित तौर पर कुछ अद्भुत, कुछ विशेष अपने जीवन के बारे में जानने को मिलेगा और जीवन में जो परेशानियां हैं उनसे बाहर निकलने का कोई ना कोई एक बड़ा समाधान आपको निश्चित तौर पर प्राप्त होगा। प्यारे दोस्तों, हम इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपके जीवन से जुड़ी हुई, आपके जीवन को सरल और सुंदर बनाने वाली ये सारी ज्ञानवर्धक बातें करेंगे। तो पूरे खेल के साथ माता रानी को याद करते हुए इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखना है। याद रखें प्यारे दोस्तों की इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखकर आपका मनोरंजन बिल्कुल भी नहीं होगा, लिख जीवन बदलेगा, इस बात की हम 100% गारंटी देते हैं। तो चलिए प्यारे दोस्तों, बिना समय गंवाए माता रानी को याद करते हैं। पूरे भक्ति भाव के साथ आंखें बंद करके माता रानी को याद करें और कमेंट में लिखे जय मां महालक्ष्मी कृपा करो। एक बार नहीं, तीन बार लिखना। प्यारे दोस्तों, माता रानी निश्चित तौर पर आपकी करुण पुकार सुनेगी और आपके जीवन में उनकी कृपा बरसने लगेगी। साथ ही साथ प्यारे दोस्तों, जन कल्याण के लिए माता रानी के आदेश से हमने जो शनिवार का सर्व मनोकामना पूर्ति हवन शुरू करवाया है, उस हवन में अपने नाम से आहुतियां करवाने के लिए अपना नाम और अपना स्थान जहां पर आप रहते हैं उसे भी कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य भेजें। माता रानी चाहेगी, उनकी कृपा होगी और आपके जीवन में सद्गति आएगी। आप दूसरे ही दिन से निश्चित तौर पर अच्छी खबरें मिलना शुरू हो जाएंगी। आपकी परेशानियों से बाहर निकलने की आपको रास्ते दिखाई देने शुरू हो जाएंगे। याद रखना प्यारे दोस्तों, ईश्वर की जब कृपा आती है तो इंसान की बुद्धि सद्बुद्धि में बदल जाती है। उसके विचारों में इतनी शक्ति आ जाती है कि वह हर परेशानी से लड़ सकता है, बाहर निकल सकता है। याद रखें, भगवान साक्षात अभी आपके सामने प्रकट नहीं होंगे भैया, तो आपको ही लिस्ट बनाएंगे या फिर किसी के माध्यम से आपकी मदद करने की कोशिश करेंगे। तो इन चीजों के विधान को जरा समझिए।
सीधे यह मत समझना कि माता रानी खुद ही आपके सामने प्रकट हो जाएंगी और आपकी हर मनोकामना पूरी कर देंगे। जी नहीं प्यारे दोस्तों, ऐसा नहीं होता और यह इतना आसान भी नहीं है। पूरा जीवन अब जाता है तब कहीं अंतिम समय में माता रानी के दर्शन हो जाए तो बहुत मानिए, लेकिन माता रानी की कृपा बहुत आसानी से प्राप्त हो जाती है। यह बताओ कि ऊपर है आपके निवेदन के ऊपर है, इसमें कोई गहरी तब की आवश्यकता नहीं है। जी हां प्यारे दोस्तों, तो चलिए ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़े, लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन और प्यारे दोस्तों कि आप हमारे चैनल परिवार को बड़ा बनाने में मदद करें। जल्दी से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटे का निशान है उसे भी दबा दें। यह बिल्कुल ही फ्री है, तो चलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमसे और माता रानी से सीधे जुड़ जाइए। तो चलिए ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि कौन सी है ये तीन दिव्य शक्तियां हैं जो आपकी रक्षक बन चुकी हैं, आपको अपने आवरण में ले चुकी हैं। अब आप यदि इन्हें पहचान जाएंगे और कुछ छोटे-छोटे उपाय कर लेंगे तो यह दिव्य शक्ति की कृपा आपको हमेशा प्राप्त होती रहेगी। याद रखें, हमने पहले ही कहा है कि इन तीनों दिव्य शक्तियों में एक दिव्य शक्ति ऐसी है जो आपके घर से संबंधित है, आपके जीवन से इसका सीधा नाता है। इससे आपको पहचानना बहुत अधिक आवश्यक है। दोस्त याद रखेगी जो बातें हम आपको बता रहे हैं बिना केवल ज्योतिषीय आकलन पर आधारित हैं, न केवल वैदिक संस्कृति के आधार पर बताई जा रही हैं, बल्कि हमार उनकी व्यक्तिगत अनुभवों के आधार पर भी हम आपको यह सब बातें बता पाते हैं, क्योंकि माता रानी की लंबे समय से साधना करने के बाद माता रानी के आशीर्वाद से हमें कुछ-कुछ अनुभूतियां होती हैं, हमें कुछ-कुछ आभास होते हैं और इन्हीं अनुभूतियों के आधार पर हम कुछ न कुछ आपके बारे में ऐसा अद्भुत बता देते हैं तो निश्चित तौर पर आपके उपयोग का तो होता ही है। फिर चाहे आप इसे अंधविश्वास कहें या फिर कोई और नाम दे दे प्यारे दोस्तों, लेकिन हमारे लिए यह माता की सच्ची भक्ति है। हमारे लिए ये जो ज्योतिष शास्त्र है ये एक जीवित शास्त्र है, तो हम तो वही कहेंगे जो हमें अनुभव होता है। हमें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि कुछ मंदबुद्धि और अधर्मी लोग हमारे बारे में क्या बातें करते हैं। जिनको विश्वास है, जिनके मन में आस्था है, उनके जीवन में निश्चित तौर पर परिवर्तन आएंगे, उनका जीवन सुखी होगा। हम ये बात लिख कर दे सकते हैं। हजारों लोगों के जीवन में आए हैं तो आपके जीवन में क्यों नहीं आएंगे? आप कोई अद्भुत किसी दूसरे लोग में रहने वाले जीव नहीं है।
आप इसी लोक में रहते हैं और जो भी इंसान इस लोक में रह रहे हैं उनके ऊपर इस लोक के सारे विधि विधान, नियम, कानून लागू होते हैं। तो इन सारी बातों को आपको बताने के पीछे हमारा मकसद ये है प्यारे दोस्तों, क्या आप बिल्कुल भी अपने मन में अविश्वास लेकर ना आपकी राशि के जातकों की एक बहुत बड़ी कमी यह है कि आपको क्या महसूस हो रहा है। आप इस बात पर कम ध्यान देते हैं, बल्कि आपके आसपास के लोग किस प्रकार की राय कायम कर रहे हैं, किस प्रकार की बातें कर रही हैं, आप उन पर ज्यादा ध्यान देते हैं और इसका नतीजा यह होता है कि आप कई बार जीवन में कुछ ऐसे निर्णय ले लेते हैं जो आपके स्वयं के फैसले नहीं होते। जी हां प्यारे दोस्तों, जरा विचार करके देखिए, कई बार ऐसा हुआ है कि आप भी दिल ने जो बोला आपने उसे एक तरफ उठाकर रख दिया है और आसपास के लोगों की या फिर अपने मित्र की या फिर अपने परिवारजनों की बातें सुनकर आपने निर्णय ले लिया है। बाद में आपको पछताना भी पड़ा है इस बात के लिए। आप इन सब बातों पर ध्यान ना दें, आपका जो दिल बोले, मन बोले, बस आप उस पर यकीन करिए। और हम ये बात जानते हैं कि आपका जो दिल है वह पक्का धार्मिक है, ईश्वर में विश्वास रखता है, धर्म में विश्वास रखता है और अंदर से बेहद ही साफ और शुद्ध है। जी हां प्यारे दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपकी इस समय की ग्रह दशा की। प्यारे दोस्तों, इस समय आपकी ग्रह दशा अच्छी बनी हुई है, आपको कोई विशेष बड़ी हानि ग्रहों के माध्यम से नहीं होने वाली है। उल्टा आपको कहीं ना कहीं रुपए पैसे क्यों लेकर परेशानी आ रही थी, यानी कि कहीं आपका रुपया पैसा अटका पड़ा था, वह आपको प्राप्त हो जाएगा। साथ ही साथ आपके कार्यस्थल पर आप किसी कार्य को लेकर बेहद ही उत्साहित रहेंगे और आपकी कार्यशैली भी निखर कर आएगी, जिससे लोग आपसे प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाएंगे। दोस्त, हम आपको बता दें कि अगले तीन दिनों में आपकी एक विशेष इंसान से मुलाकात होगी जो आपका मार्गदर्शक बनेगा, मददगार बनेगा, आपको अच्छी सलाह देगा, यानी कि आपका शुभ चिंतक बने। जी हां प्यारे दोस्तों, इसी के साथ साथ धान के बियाह की भी स्थितियां बन रही हैं। कुछ ऐसी परिस्थितियों का निर्माण होगा जिससे आपका पैसा खर्चा होगा। फिजूल खर्ची भी इसे कह सकते हैं, क्योंकि यह आपका बजट खराब कर देगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें कि आप चाहकर भी इस फिजूल खर्ची को रोक नहीं पाएंगे, यह आवश्यक खर्चे में ही आएगा। अब बात करें आपकी पारिवारिक माहौल की। दोस्त, पारिवारिक माहौल अच्छा रहेगा, परंतु जीवन साथी के साथ थोड़ी सी स्थान की स्थिति रह सकती है। किसी बात को लेकर विवाद उत्पन्न हो सकता है। अब इसमें भी जिम्मेदार आप ही होंगे कि, कि आपका रवैया कभी-कभी इस प्रकार हो जाता है कि लोगों को समझ में नहीं आता कि आपसे किस प्रकार से बर्ताव किया जाए, ताकि जरा जरा सी बात पर आप कभी बहुत ज्यादा भड़क जाते हैं।
कभी कभी तो सामने वाले की कोई गलती भी नहीं होती, तब भी आप रोज दिखाने लगते हैं, गुस्सा दिखाते हैं, चिड़चिड़ी हो जाते हैं। अब प्यारे दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है कि आपको गुस्सा आया किसी और बात पर, किसी और व्यक्ति के ऊपर, लेकिन आप उस गुस्से को अपने मन में हरी बैठी रहती हैं और फिर अपने घर में आकर अपने परिवारजनों पर गलत स्थान पर उस गुस्से को बाहर निकालते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है। आपकी परिवार से ही आपको ऊर्जा प्राप्त होती है। आपके मन में जितनी भी सकारात्मक ऊर्जा है वह आपके जीवन साथी, आपके माता पिता और आपके परिवार की ही then है। आप इस बात को विचार करके देखिए कि जब भी आपके परिवार में जरा सी भी ऊंच नीच होती है, खींचतान का माहौल, झगड़ा हो जाता है आपका, तो उस दिन आपका मन अपने काम में भी नहीं लगता है, आपका मन खराब रहता है और किसी भी कार्य को करने में आपकी रुचि समाप्त हो जाती है, यानी कि आप पूरी तरह से ऊर्जाहीन हो जाते हैं, ढल जाते हैं। लेकिन इसी के विपरीत ठीक उल्टा यदि हो कि आपके परिवार में माहौल बहुत अच्छा हुआ कर सको, हंसी खुशी का माहौल, खास तौर से आपके जीवन साथी के साथ, तो फिर आपको एक नई ऊर्जा का एहसास होता है। काफी मेहनत के बाद भी आप थकते नहीं हैं, तो यह सब क्या है प्यारे दोस्तों? यह सब यही है कि आपके परिवार से, आपके अपनों से ही आपको ऊर्जा प्राप्त होती है। तो आपको जो आपके शुभ चिंतक हैं, आपके सचमुच में अपने हैं, जो आपसे बहुत प्रेम करते हैं, उनको पहचानना है और उनका दिल नहीं दुखाना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप नकारात्मकता को अपनी ओर आकर्षित करेंगे। प्यारे दोस्तों, अब कार्यस्थल को लेकर एक छोटी सी समस्या है प्यारे दोस्तों की आपके छुपे हुए शत्रु सक्रिय हो जाएंगे। हालांकि आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे, लेकिन कोशिश पूरी करेंगे। एक बात याद रखें प्यारे दोस्तों की आपके कार्यस्थल पर हमेशा आपके विरोधी आपको नीचा दिखाने के लिए तरह तरह के प्लान बनाते रहती हैं, कोशिशें करते रहते हैं, तो उनसे आपको थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, अब पैसे के लेन देन की बात करें तो आपका कोई मित्र आपसे रुपए पैसे उधार मांग सकता है। अगर मानता है प्यारे दोस्तों तो आप दे देना, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। आपका पैसा दुबे का नहीं, हट्टी का नहीं, सही समय पर वापस आ जाएगा, तो आप खुले दिल से उसकी मदद करते हैं। एक और बात है प्यारे दोस्तों की आपके ऊपर किसी न किसी बात को लेकर एक भी बजे का आरोप लगेगा। ये प्यारे दोस्तों, जिससे आपको ऐसा लगेगा कि आपने तो यह गलती की नहीं है, ये कार्य किया नहीं है, फिर आपको आरोपी क्यों बनाया जा रहा है? आपको ऐसा लगा जैसे कि कोई आपके पीछे पड़ा है, मन में गुस्सा भी उत्पन्न होगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, यह समय का फेर है, आपको इसके ऊपर ज्यादा प्रतिक्रिया देने की आवश्यकता नहीं है। इसी के साथ साथ प्यारे दोस्तों, कुछ अच्छी खबर दी है कि आप नई जमीन, जायदाद या वाहन आदि खरीद के प्लान बना सकते हैं या फिर आप खरीद भी सकते हैं। परिस्थितियां सकारात्मक बन रही हैं। साथ ही साथ प्यारे दोस्तों, आपको कहीं से उपहार भी प्राप्त हो सके, यानी कोई आपको गिफ्ट भी दे सकता है। कुल मिलाकर अगले तीन दिनों में आपके जीवन में व्यस्तता बहुत रहेगी। आप अपने परिवार के लिए समय कम ही दे पाएंगे और अधिक कार्य होने की वजह से आप उस शारीरिक थकान भी हो जाएगी। अगर आपने लापरवाही से काम लिया तो हो सकता है कि आप उस छोटी मोटी भी मारी से पीड़ित भी होना पड़े, जैसे पेट दर्द, सिर दर्द, कमर दर्द है या फिर हल्का फुल्का बुखार, बात नहीं है। आप बड़ी आसानी से इस सब से बाहर निकल आएंगे। अब सबसे बड़ी बात प्यारे दोस्तों में, चाहे आपका घर हो, चाहे आपका कार्यस्थल हो या फिर कोई भी स्थान हो, आप एक काम भूल कर भी नहीं करना है और वह कार्य है नकारात्मकता को अपने आसपास नहीं आने देना है। जी हां प्यारे दोस्तों, अब आप समझिए कि नकारात्मकता कैसे आपके पास आएगी। प्रकृति का स्वभाव ही नकारात्मकता का है। यह बात आप अपने दिमाग में बैठा ही है। आप चाहे कोशिश करें या ना करें, आपके आसपास नेगेटिव लोग आएंगे, नेगेटिव बातें होंगी, जीवन में नकारात्मक परिस्थितियां बनेंगी। इन परिस्थितियों को सकारात्मक बनाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। आप समझिए कि प्रकृति कैसे कार्य करती है, वह भी स्थान है, कोई भी मकान है, अगर उसे खाली छोड़ दिया जाए तो आप देखेंगे कि उसमें कितनी गंदगी हो जाएगी, अपने आप होगी, कितने पौधे उग जाएंगे, अपने आप होंगे, और कितना उसमें जंगल और कबाड़ इकट्ठा हो जाएगा। यह सब कैसे हुआ? अपने आप हुआ, लेकिन वह इस मकान में रह रहा है। उस मकान में यह सब नहीं होता क्योंकि उस मकान को मेहनत से साफ किया जाता है, कचरा हटाया जाता है, यानी कि नकारात्मकता तो अपने आप हो गई थी, लेकिन सकारात्मकता लाने के लिए मेहनत करनी पड़ी। एक गाड़ी को समझ ही आप, बस है मान लीजिए, चली जा रही है रोड पर, और उस उसको सही रास्ते पर रखने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, ध्यान देना पड़ता है, सतर्क रहना पड़ता है। यदि उसे छोड़ दिया जाए यूं ही तो वह रास्ते से भटक जाएगी, कहीं और पहुंच जाएगी, एक्सीडेंट हो जाएगा, यानी नकारात्मक स्थिति बचाएगी। तो अब आप समझ गए, जीवन में नकारात्मकता हर वक्त आपके आसपास घूमती है, आपके ऊपर हावी होने की कोशिश करती है। तो आप अपनी सद्बुद्धि से उस नकारात्मकता को दूर रखना है, अपने आसपास फटकने नहीं देना है, अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है। तो आपको क्या करना है कि जो लोग आपके आसपास नकारात्मक बातें करेंगे, किसी की बुराई ना करें, उल्टी सीधी बातें करें जो आपको अच्छी ना लगे, तो आप उन लोगों से दूरी बना लीजिए। आप उनकी हां में हां नहीं मिला नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आप एक ऐसे इंसान हैं जिसके ऊपर नकारात्मकता का बहुत गहरा प्रभाव होता है। दूसरों की याद थोड़ी है, लोग तो पता नहीं कितने गलत गलत कार्य करते हैं और अच्छे भले जी रहे हैं।
वह उनकी कर्म फल हैं, उनके भाग्य और उनके जीवन हैं। उनके बारे में विचार न करिए, आप अपने बारे में विचार करिए। आपके साथ हमेशा ऐसा होता है कि जरा सी नकारात्मकता आपके जीवन में आई नहीं कि आपका जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। तो आपको किसी भी प्रकार की नकारात्मकता से दूर रहना है, अपने आप को बचाना है। यह आपके लिए बेहद ही आवश्यक है। आपके जीवन की और आपकी राशि की यह मांग है। आप जितना रह सकते हैं सकारात्मक रहे, ईश्वर की भक्ति में रहे, हमेशा भगवान को याद करते रहे, प्रभु के नाम का स्मरण हमेशा करते। फिर इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप किसका नाम ले रहे हैं, सब अंत में एक ही हैं। तो आपकी जिसमें आशा है, आप उस ईश्वर को, उस भगवान को याद करिए, उसी की भक्ति में लीन रहे। यही से आपकी सद्गति का, आपकी उन्नति का मार्ग प्रशस्त होगा। प्यारे दोस्तों, तो ये तो थी आपके जीव जीवन से जुड़ी हुई बातें। अब आपको बता देते हैं छोटी छोटी बातें जिनसे आपको बचकर रहना। प्यारे दोस्तों, हमने अक्सर ऐसा देखा है कि लोग कहीं जा रहे हैं, रास्ते में उन्हें मानकर चलिए टॉयलेट आती है तो वह किसी भी पेड़ के नीचे उतरकर टॉयलेट कर देते हैं। अभी यह नहीं देखते कि वह कौन सा पेड़ है। अब हमारी धर्म में हमारी छोटी सी मुन्नी है, उन्होंने कुछ सोच समझकर ही कुछ विशेष ऐड पौधों का धार्मिक महत्व बताया है। इनमें से कुछ पेड़ बहुत ही खास हैं, जैसे कि बरगद का पेड़ हुआ, पीपल का पेड़ हुआ, बबूल का पेड़ हुआ, नीम का पेड़ हुआ या फिर गूलर का पेड़ हुआ। अब इनमें कुछ पौधे ऐसे हैं जिनके ऊपर दिव्य शक्तियों का वास हो और कुछ पेड़ पहुंच ही ऐसी हैं जिनके ऊपर नकारात्मक शक्तियों यानी भूत प्रेत किसानों का वास होता है। अब आपको नहीं पता था, आपने यह क्रिया कर दी और आपके साथ कोई ना कोई नकारात्मक शक्ति वहां से चल दिए और फिर आप कहते हैं कि सब कुछ ठीक था। फिर अचानक पता नहीं क्या हुआ कि काम बनते बनते बिगड़ नहीं लगे, पता नहीं किसी की नजर लग गई या फिर कोई दोष उत्पन्न हो गया। आपको कोई भी ख्याल नहीं आता कि आपने कुछ ऐसा कर दिया है जिसकी वजह से आपके जीवन में नकारात्मकता आ चुकी है। यही हाल तब होता है जब आप किसी की बुराई में या तो भाग लेते हैं या स्वयं बुराई करने लगते हैं। जब भी नहीं करना है, याद रखें कि नकारात्मक शक्तियां हर वक्त आपके आसपास, हर इंसान के आसपास घूमती रहती हैं। रिवर्स मौके की तलाश में है। आपने जरा भी गलती की थी, आपकी ओर आकर्षित हो जाएंगी। आपके घर का जो टॉयलेट है, लेट है, इसकी तो दरवाजे हैं, वह हमेशा बंद रखने हैं। चप्पल जूते यदि कहीं भी पड़ी रहती हैं तो उन्हें व्यवस्थित रखने हैं और जोड़ी के साथ रखे हैं, कभी उलटी नहीं करनी है।
अपने बेडरूम में कोई भी धारदार वस्तु नहीं रखनी है जहां आप सोते हैं, और सबसे महत्वपूर्ण कि बिस्तर पर बैठकर भोजन नहीं करना है। भोजन हमेशा जमीन पर बैठकर ही करना है या टेबल कुर्सी पर बैठकर, लेकिन स्तर पर बैठकर आपको भोजन ग्रहण नहीं करना है। तो इन सब बातों को आप थोड़ा ध्यान में रखिए और ढेर सारी परिस्थितियां बदलने लगी, धीरे धीरे आपके अनुकूल माहौल उत्पन्न होने लगेगा। अब प्यारे दोस्तों, हम आपको मूल बात बताते हैं। जैसे हमने अपना ज्योतिष कार्यक्रम प्रारंभ किया था तीन दिव्य शक्तियों के बारे में, तो यह तीन दिवस अखियां कौन सी है, तो सबसे पहले दो तीन शक्तियों के बारे में बात करते हैं। दोस्त, हम आपको बता दें कि वर्ष का यह जो समय चल रहा है, यह समय कुछ इस प्रकार से आपको प्रभावित करता है कि जब आपकी राशि में इस एक दिव्य शक्ति यानी कि यह जोड़ी में होते हैं। ध्यान से सुनिए प्यारे दोस्तों, सूर्य के वैसे तो दस पुत्र हैं, इसमें यमराज ने धर्मराज भी कहा जाता है और शनि जैसे पुत्र शामिल है, लेकिन और भी हैं जो कि जोड़ी में होते हैं, जिन्हें हम जुड़वा कह सकते हैं, जिनका नाम है अश्विनी कुमार। अश्विनी कुमारों के बारे में विशेष बात यह है कि इन्हें आयुर्वेद का बहुत बड़ा झांता माना जाता है और इनकी कृपा जब जीवन में आती है तो इंसान के जीवन में धन संपत्ति और आरोग्यता है, यानी कि बीमारियों से उसे मुक्ति प्राप्त होती है और उसका पैसा बीमारियों में जो खर्च हो रहा था वह रुक जाता है। तो आपके जीवन में भी इस विशेष ग्रह दशा में अश्विनी कुमारों की कृपा आने वाली है। जिन प्यारे दोस्तों, तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। आपको अगले सात दिनों तक, जिन प्यारे दोस्तों, अगले सात दिनों तक बस सूर्य को अर्घ देना है। यह बस छोटा सा उपाय किया है, यह आपको करनी है। इस क्रिया को आपको करते समय याद रखना है कि जल में थोड़ा सा गुण अवश्य मिला लें, हल्का सा, और उसके बाद इस मंत्र का जाप करते हुए सूर्य को अर्घ देना है। ओम घृणी सूर्याय नमः। इस मंत्र को आपको कम से कम ग्यारह बार बोलना है। इससे सूर्य देव प्रसन्न होते हैं और सूर्य पुत्रों की आपको भरपूर कृपा प्राप्त होती है। याद रखें दोस्त की ज्योतिष में सूर्य को ग्रह माना गया है, लेकिन हमारे वैदिक संस्कृति में सूर्य को देवता माना गया है। इसलिए हम कहते हैं सूर्य देवता। तो सूर्य के पास बहुत बड़ा पद है और सूर्य के प्रभाव से ही यह पूरी सृष्टि संचालित होती है। अब बात करती हैं तीसरी और आपसे जुड़ी हुई इस दिव्य शक्ति के बारे में। जो तीसरे दिव्य शक्ति जो है वह आपकी कुलदेवी है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपके घर में आपकी कुलदेवी की पूजा नहीं होती है। असल में आपको उनके बारे में कुछ पता भी नहीं है। हमने अपने पुराने कई ज्योतिष कार्यक्रम में कुलदेवी को कैसे पता लगाएं, इस विषय के कई उपाय दिए हैं, जिसमें एक महत्वपूर्ण उपाय है जो सुपारी को लेकर दिया जाता है। हमने कई भारी है आपको बताया है। यदि आप इसके बारे में जानना है आप कमेंट करें, हम आपको फिर से अगले ज्योतिष कार्यक्रम में इस उपाय को बता देंगे। तो अब ध्यान से सुनिए कि आपकी कुलदेवी समय समय पर आपके पास आती है, आपके आसपास घूमती हैं।
अब चाहे आप उनकी पूजा करें या ना करें, आप नहीं कर रही हैं, लेकिन आपकी पुर के पूर्वज सदियों से उनकी पूजा करते चले आ रहे हैं। इस ज्योतिष कार्यक्रम से भले ही उनकी पूजा ना होती हो, फिर भी उनकी कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। तो समय समय पर कुलदेवी की ऊर्जा, या यूं कहें कि आपकी कुलदेवी आपसे मिलने आती हैं, आपके आसपास आती हैं और आपके जीवन पर नजर बनाकर रखती है। अब यदि आप अच्छे कर्म करते हैं, सात्विकता के साथ रहते हैं, पुण्य कर्मों में लिप्त रहते हैं, तो कुलदेवी की आप यूं ही सहायता प्राप्त होती रहती है। बड़ी से बड़ी बातों से आपको मुक्ति प्राप्त होती रहती है। लेकिन प्यारे दोस्तों, हर समय सातवें को नहीं रहना, हर समय शुद्धता के साथ रहना कलयुग में संभव नहीं है, क्योंकि जीवन में कई अरे की कार्य करने पड़ते हैं, कभी-कभी झूठ भी बोलना पड़ता है, कभी-कभी अपना फायदा भी देखना पड़ता है। हालांकि दूसरों की हानि अधिक ना हो, इस बात का हम हमेशा में क्या रखना चाहिए, लेकिन चाहे अनचाहे दूसरों की हानि होती ही रहती है, उससे नेगेटिविटी बंद होती है और यह नकारात्मकता कुलदेवी और नाराज कर सकती है। तो अब ऐसे में आपका यह धर्म है कि आप अपनी कुलदेवी की समय-समय पर पूजा करें, उन्हें याद करें। यदि आप उनकी पूजा आराधना करेंगे तो आप जो छोटी-मोटी नकारात्मकता उत्पन्न कर रही हैं उससे आप और सुरक्षा प्राप्त हो जाएगी। मेरे कुल देवी की कृपा आपको प्राप्त होने लगेगी। तो अब आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों से पूछिए कुलदेवी के बारे में और उन्हें अपने घर में स्थापित करिए, उनका रोज विधि विधान के साथ पूजन करिए। और यदि आपके घर में कोई इस बात को नहीं बता पाता है कि आपकी कुलदेवी कौन है, तो आप एक छोटा सा उपाय तो रोज करिए ही। हमेशा शाम के समय आपके घर के मुख्य दरवाजे की दहलीज के ठीक बीचों बीच एक मिट्टी का दीपक अवश्य चलाइए। गाय के घी से दीपक जलाना है और इस दीपक की बाती का मुख बाहर की ओर कर देना है। अब ऐसा क्यों करना है प्यारे दोस्तों? मानकर चलिए कोई दैवीय शक्ति आपके घर में आना चाहती है तो हमेशा वह शाम के समय या सुबह के समय ही आएगी। अब इसमें जो हमारा वैदिक विधान है वह कहता है कि वैश्विक शक्तियां सुबह के समय आती हैं और इससे शक्तियां शाम के समय आते हैं। तो जो हमारी कुलदेवी होती हैं वे एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें हम मोहब्बत कहते हैं। वह हमेशा शाम के समय ही आपके घर में प्रवेश करना चाहेंगे। तो जब आप उनके नाम से एक दीपक जलाएंगे, आपको नहीं पता कि वह कौन है, बस आपने उनके नाम से एक दीपक जला दिया है, तो भी जब आपके घर में आना चाहेंगे तो यह प्रश्न हो जाएंगी। याद रखिए कि देवी देवताओं को आपसे कुछ चाहिए नहीं, बस भाव चाहिए, और भाव एक दीपक जलाकर भी प्रदर्शित किया जा सकता है और यह सर्वोत्तम तरीका होता है। तो आपने दीपक जलाया, आपकी कुलदेवी आपसे तुरंत प्रसन्न हो जाएंगी और उनकी कृपा आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। कोई विशेष बड़ी पूजा पाठ विधि विधान की आवश्यकता है ही नहीं। जब आपको पता चल जाए तब आप उनका इस प्रकार भी पूजा पाठ विधि विधान के साथ कर सकते हैं, लेकिन जब तक नहीं पता चलता तब तक कम से कम एक दीपक तो अवश्य चलाइए ही। अब जिन लोगों को कुलदेवी के बारे में जानना है, कोई उपाय चाहिए तो एक बहुत ही शक्तिशाली हो पाई है। कमेंट करके पूछना, हम आपको उपाय बता देंगे। किसी भी बात की कोई चिंता नहीं है, हमेशा सुधर रही है। मन को साफ रखें, पवित्रता और सकारात्मकता को मन में हमेशा बचाए रखिए, देवी सत्य हमेशा आपका साथ देंगे। उम्मीद है कि जो हमने आपको बताया है वह आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। आप इसका प्रयोग करके अपने जीवन को बदल पाएंगे। यदि कोई प्रश्न उठता है आपके मन में तो आप कमेंट करके पूछे, हम आपके प्रश्न का जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। इसी के साथ साथ आज के इस ज्योतिष कार्यक्रम को विराम देते हैं। कमेंट में पूरे भक्तिभाव के साथ जय मां महालक्ष्मी कृपा करो अवश्य लिख देना। साथी जय कुलदेवी रक्षा करो यह भी अवश्य लिख देना। आपकी कुलदेवी आपकी रक्षा करें कि मां महालक्ष्मी आपके ऊपर कृपा करेंगी। मिलते हैं अगले ज्ञानवर्धक ज्योतिष कार्यक्रम में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।